नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका एक बार फिर हमारी अमेजिंग वीडियो में दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आपको डेवलोपर ओप्शन इनेबल करना सिखा हूँ आज दोस्तों वीबो फोन में आपके से डेवलोपर ओप्शन इनेबल कर सकते हैं और यह सारे अनेक डिफ्रेंट डिफ्रेंट तरीके के option आप इनेबल कर सकते हैं, developer option इनेबल करने के बाद, तो simply आपको करना क्या है कि सबसे पहले आपको जाना है आपकी setting में, setting में हम चले जाते हैं, उसके बाद में आपको कुछ इस प्रकार का interface देखने को मिलेगा, आप simply यहाँ से नीचे scroll कीजिए, ओके नीचे scroll करने के बाद में simply आपको अब करना है कि system management दिखाई देरा होगा आपको, system management पर आपको simply क्लक करना है, अब आपको हो आपर करना है कि simple about phone पर 클릭 करना है, आपको आपको देखना है software version, simply आप यहाँ पर software version देख रहए होगा इस पर आपको तीन बारग क्लिक करना है और लग अतार, तो हम simply यहाँ पर 3-2 क्लिक कर देते हैं अब यह R.I. no need to you और already developer क्योंकि मैंने already यहाँ पर developer enable कर रखाए तो इस वज़े से आप यहाँ पर developer option ऐसे enable कर सकते हैं यहाँ पर simply आपको software version पर 3-2 क्लिक करना है यहाँ पर about phone माने के बाद में तो आपका developer option enable हो जाएगा तो चलो हम developer option को देख लेते हैं simply आपको एक बार bake आना है और system management में आना है आपको simply नीचे scroll करना है और नीचे आप देख पाएंगे यहाँ पर developer option अब developer option हमने enable कर लिया है अब यहाँ पर आपको simply इसको open कर लेना है और यहाँ पर okay कर लेना है अब इसमें आपको बहुत सारे function यहाँ नई नई setting दिखने को मिल जाएगी आपको simply USB dubbing यहाँ पर on करके रखना है wireless dubbing भी आपको on करके रखना है उसके बाद में आपको यहाँ पर जो जो आपको जरूरत है यहाँ पर इनेबल कर सकते हैं अगर आपको इसका developer option का हर एक setting के बारे हम नहीं पता है तो आप comment में उझे बता देना मैं इसके लिए एक full dedicated video लादूँगा जिसमें हर एक setting के बारे हम आपको बता दूँगा कि कौन से setting काम पर काम आती है तो आप प्लीज से comment जरू कर दीजिए अगर इस पर अच्छे लाइक आए तो मैं इस पर फूल एक video बना के लाऊंगा developer option पर जिस पर आप पूरा information बताऊंगा तो इस परकार साब developer option Vivo phone में enable कर सकते हैं मेरा phone Vivo Z1 Pro है आप Vivo phone में same यही तरीका अपनाएंगे तो वे developer option आपका enable हो जाएगा तो कैसे लगा आपको वीडियो वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज से like करके जब जाना मिलते हम किसी हो रहा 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 तर वीडियो में तब तक के लिए good bye thank you झाल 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 हुआ झाल झाल झाल